कि अज़िए कि हलो दोस्तों आज मैं कंपेडिशन करने जा रहा हूँ फोर फोर जी मोबाइल ऑपरेटर्स को लेकर परस्ट जो अपरेटर की बात करूंगा वो है आइडिया आइडिया का जो ऑफर है वो 348 का है और उसका वैलिडी है एक्टाइस दिन तक फर्स जो कॉल का है आपको लोकल एस्टीडी ओननेट और ओफरेट कॉलिंग सब कुछ अनलिमिटेड मिलेंगे 348 रुपीस में और जो डेटा मिलेंगे आपको वो होगा 14 जीबी 28 दुने के लिए मतलब कि आप पर डे 500 एमबी आपको मिलेंगे और 500 एमबी आपको आपके खतम हो जाने के बाद आपको पर जीबी 4000 रुपी चार्ज होगा और इसमें एडिशनल कोई वेनिफिट नहीं मिलेगा आपको आप बद करते हैं वोडाफोन को लेकर वोडाफोन का जो प्लैन है उसका प्राइस है 346 और इसका वैलरीटी है 28 देज और आपको कॉल मिलेंगा तीन सो मिनिट पर दे आपको 200 मिनिट मिलेंगे डेटा मिलेंगे आपको 28 जीबी आईडिया से दुगना डेटा मिलेंगे आपको और इसका पर दे आप वान जीबी यूज कर पाएंगे और इसमें कोई नाइट और डे का कोई मैटर नहीं है कि आप नाइट में 500 GB यूज़ कर पाएंगे और डे में तो ये वोड़ापन के तरफ से एक अच्छा है जो आपको 1 GB दे रहा है आप किसी भी टाइम आप इसको यूज़ कर पाएंगे लेकिन पोस्ट उसके बाद आप वांजीबी के बाद आप अगर एक परजी भी आपको 4000 रुपीज चार्ज होगा अब बात करते हैं एटल की एटल का जो प्लान है उसमें प्राइस है 349 और इसका वैलिटी भी 28 दिन तक है और आपको कॉल बगरा सब कुछ अनलिमिटेड मिले इसका भी डेटा 28 जीबी है जो वोड़ापन का है और आपको यहां पे मिलेंगे 500 जीबी पर डे लेकिन नाइट में आप 3 एम से 5 एम तक आप 500 जीबी यूज कर पाएंगे और दिन में आप 500 जीबी यूज कर पाएंगे तो यह ज्यादा अच्छी बात नहीं है एटल के तर जो प्राइम प्लाइन है जो प्राइमम्बर का जो प्लाइन है पहले तो आपको 99 रुपीस में आपको प्राइममंबर पर बनना पड़ेगा उसके बाद आपको 303 रुप्य में आपको 28 दिन तक के लिए जो डेटा मिलेंगे वो होगा अथाईस जीबी आप अनलिमिटेड क वही मिलेंगे आपको और उसके बाद आपको 128 kbps पे भी डेटा मिलेंगे तो जियो में यह सबसे अच्छी बात है जो और अपरेटर्स का नहीं है और एक स्पेशल बेनिफिट भी मिलेगा आपको वह होगा कि आप 31st मार्च 2017 से पहले आप अगर सब रिचार्ज करवा लेते हैं तो आपको 5gb डेटा एक्स्ट्रा मिलेंगे तो यह काफी अच्छा है आप इस ओफर को पाएंगे मार्च 2018 तक तो यही है जियो आईडिया एटल और वोड़ापन की तरफ से जो जो ऑफर खोशिद किया गया है आपको एक बता दूँ जियो की तरफ से जो जियो प्राइम का प्लान है वो 99 रुपीज में है वो आपको एक बारी करना होगा रिचार्ज उसके लिए लेकिन उसके बाद 303 रुपे में हर महीने आपको रिचार्ज करना पड़ेगा तो जियो एटल वोड़ाफोन आईडिय चारों अप्राइटर को आप अगर कांपेर करेंगे तो मैं कह सथा कहा हूँ जियो का प्लान सबसे ज्यादा अच्छा है और जियो का प्राइज बी सबसे कम है और जो एडिशनल जो एक्स्ट्रा आपको डेटा कstep्स करेंगे तो उसमें भी जियो आप अगर यूस करेंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, अगले और वीडियो के लिए इस तरह, और स्पेशली हेटफोन के वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सें, तो थैंक यू, थैंक्स फॉर वाजिए,